नमस्कार साथियों, Drishti IAS की Target Prelims 2023 की इस खास सीरीज में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे Environment and Ecology के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की। वे टॉपिक्स जो अगर आप तैयार करते हैं तो आपको आने वाले prelims 2023 के एग्जाम में खासी मदद हो सकती है, अगर आप सिर्फ उन पर भी कंसंट्रेट करते हैं और उनकी अच्छे से तैयारी करते हैं तो। इससे पहले हमने हिस्ट्री पर एक वीडियो किया था जिसमें हमने एंशिएंट, मेडिवल और मॉडर्न हिस्ट्री पर बात की थी, उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स डिस्कस किए थे, पीवाईक्यूज देखे थे और पीवाईक्यूज के ट्रेंड एनालिसिस के आधार पर देखा था कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, कोर एरियाज हैं जहां पर अगर आप फोकस करेंगे तो आपको अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते हैं। ठीक उसी प्रकार से पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी की बात करेंगे आज और देखेंगे पीवाईक्यूज के सहारे से कि कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो हमें मदद कर सकते हैं आने वाले prelims में। सबसे पहले तो पर्यावरण का जो वेटेज है वो अपने आप में पिछले कुछ सालों में बढ़ा है, या कहें कि जब से आईएफओएस का एग्ज़ाम इसके साथ जुड़ा है सीएसई के साथ, तब से पर्यावरण का वेटेज बढ़ा है। उसमें भूगोल भी शामिल है, मैपिंग के क्वेश्चंस हैं और जो लो हैंगिंग फ्रूट्स जिनको बोलते हैं पर्यावरण के हिस्से से कई बार आ जाते हैं, तो वो देखना ज़रूरी है कौन-कौन से एरियाज हैं जो हमें मदद करने वाले हैं। उससे पहले शुरू करें तो एक बार सिलेबस इसका देख लेते हैं कि कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो हम कवर करते हैं पर्यावरण के अंतर्गत। तो सबसे पहले पर्यावरण ही है, एनवायरनमेंट। इसमें बेसिक टर्मिनोलॉजीज आदि आती हैं कि पर्यावरण होता क्या है, क्या-क्या घटक हैं, कौन-कौन से उसके जो हिस्से हैं उसमें माने जाते हैं। फिर Ecology है, Ecology क्या होती है वगैरह वगैरह, उसके जो पार्ट्स हैं वो। फिर तंत्र किस प्रकार से कार्य करता है, जो पारिस्थितिकी तंत्र है उस पर किसकी किस पर निर्भरता होती है, कौन-कौन से चेंज होते हैं, इस तरह की बातें होती हैं उसमें। और फिर पदार्थों का संचरण किस प्रकार से होता है, इसमें ऊर्जा भी शामिल होती है, तो यहाँ पर आप पढ़ते हैं वो जो 10% रूल होता है वो। फिर पर्यावरणीय अनुकूलन के जो स्पीशीज़ होती हैं वो कैसे डेवलप होती हैं, कैसे ग्रो करती हैं, कैसे उनका एडवांसमेंट होता है, कैसे वो नष्ट भी हो जाती हैं, इस तरीके की चीज़ें। फिर प्रदूषण आता है, जो अलग-अलग प्रकार के हम प्रदूषण करते हैं उन वो आते हैं पर्यावरण के अंतर्गत। फिर जो प्रभाव होता है इस प्रकार के प्रदूषण का, उसका आकलन करने के लिए जो तमाम हमने कमिटीज़ बैठाई हैं या जो हमारे पास अंडरस्टैंडिंग है, रिसर्च है, उसके आधार पर हम देखते हैं। फिर biodiversity है। Biodiversity अपने आप में एक काफ़ी ब्रॉड टॉपिक है, ब्रॉड विषय है। इसमें सारे जो इसमें जीव भी शामिल होते हैं, पशु भी शामिल होते हैं और जो पौधे वगैरह हैं, जन, जन, जंगल वगैरह इत्यादि, वो सारी चीज़ें इसमें आती हैं। भारत में क्या स्थिति है जैव विविधता की, वो पर्यावरण में हम देखते हैं। फिर संरक्षण कैसे कर सकते हैं, कौन-कौन से कानून बनाते हैं, कौन-कौन से कन्वेंशन इस पे हुई हैं और जो भी वर्ल्ड लीडर्स हैं उसमें क्या बोलते हैं। फिर जलवायु परिवर्तन क्या है, कैसे हम डिटीरियोरेट कर रहे हैं अपने एनवायरनमेंट को, ये चीज़ें पढ़ते हैं। फिर भारत में जलवायु प-, परिवर्तन जो है वो कैसे होता है, उसकी स्थिति क्या है, और जो संगठन और सम्मेलन है कि उसको रोकने के लिए, बचाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, वो चीज़ इसके अंतर्गत हम देखते हैं।
फिर है अदर जो छोटे छोटे इश्यूज हैं, इसमें सस्टेनेबल एग्रीकल्चर है कि ज़्यादा पेस्टिसाइड्स का प्रयोग ना करना और इस तरीके की बातें, उसमें कृषि को कैसे सतत बना सकते हैं ताकि आने वाले जो पीढ़ियां हैं हमारी वो अच्छे कृषि का लाभ ले सकें। अम्लीकरण क्या होता है, ओजोन क्षरण कैसे होता है, क्यों होता है, इन अवधारणाओं को भी हम देखते हैं। फिर मिट्टी आ जाती है, मृदा, उसमें फिर वो जो भूगोल का जो हिस्सा है वो भी थोड़ा बहुत इसमें देखते हैं। फिर है कि पर्यावरण संबंधित कानून है, संगठन और प्रमुख आंदोलन है। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ये सेम चीज़ें हम रेप्लिकेट करते हैं। फिर है नवीनीकरणीय ऊर्जा के जो विविध आयाम हैं, यानी कि ऊर्जा कैसे काम करती है और कौन-कौन से हिस्से हैं ऊर्जा के, और जो अन्य सारी चीज़ें बच गई वो, ये हमारा सिलेबस है। हम एनवायरनमेंट के अंदर, पर्यावरण के अंतर्गत ये सारी चीज़ें पढ़ते हैं, देखते हैं, लेकिन हमें ये सब नहीं पढ़ना होता। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिन पर हमारी अंडरस्टैंडिंग होती है, जो हम अदर टॉपिक्स को जब कवर करते हैं, सब्जेक्ट्स जब दूसरे हम पढ़ते हैं तो उसके अंतर्गत अपने आप कवर हो जाते हैं। जैसे मसलन प्रदूषण का है, तो प्रदूषण का हम काफ़ी सारा हिस्सा बाकी सब्जेक्ट्स या डेली जो हमारे करंट अफेयर्स होते हैं उनसे कवर कर लेते हैं। लेकिन जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, तो पहला है जो पारिस्थितिकी तंत्र है, यानी कि जैसे हमने कहा कि पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी, तो जो सब्जेक्ट का नाम ही है, आपसे ये मान के चलिए कि उससे बेसिक अवधारणाएं पूछ सकते हैं। इसमें आगे हम जो पीवाईक्यूज हैं वो देखेंगे कि पीवाईक्यूज का पिछले 10-15 साल का ट्रेंड देखेंगे कि क्या रहा है, कैसे कैसे पीवाईक्यूज आए हैं, और ये जो हम कहते हैं कि ये वाले इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो क्यों हैं। तो हमारी सारी अंडरस्टैंडिंग बेसिकली पीवाईक्यूज पर बेस्ड है कि पीवाईक्यू जिस हिसाब से आते गए हैं उस तरीके से हमने मान लिया है कि ये इंपॉर्टेंट या कोर एरियाज हैं जिन पर यूपीएससी ज़्यादा फोकस करती है। ठीक है, तो ये वो लिस्ट है, ये वो टॉपिक्स हैं जो बेहद इंपॉर्टेंट है। अगर आप करना चाहें तो इनको बहुत गहराई के साथ, इनकी अवधारणाओं को समझते हुए, इनके पीवाईक्यूज को देखते हुए और अच्छे खासे टेस्ट प्रिपेयर करते हुए इनके साथ आगे बढ़ना है। पारिस्थितिकी तंत्र है, फिर biodiversity है। biodiversity में काफ़ी ये देखिए, biodiversity अपने आप में डाइवर्स है। कैसे? biodiversity में एक तो जो हमारा संरक्षण का पार्ट आ जाता है वो आ जाता है, उसके अलावा जो हमारे पहले जो प्रयास किए गए हैं वो आ जाते हैं, उसके अंतर्गत फिर कानून आ जाते हैं, संस्थान आ जाते हैं जो अलग-अलग काम कर रहे हैं, उसके अंदर व्यक्ति आ जाते हैं जो काम कर रहे हैं, उसका क्षरण कैसे हो रहा है, और जो करंट अफेयर्स इससे रिलेटेड होते हैं वो। तो ये सारी चीज़ें biodiversity के साथ चलती हैं। देखने में, सुनने में, समझने में छोटा विषय लगता है, छोटा टॉपिक लगता है, लेकिन है नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और यहाँ से आपको कई बार लो हैंगिंग फ्रूट्स जिनको बोलते हैं यूपीएससी में, वो मिल जाते हैं, यानी कि जिनको फ्री के दो नंबर आप कह सकते हैं वो मिल जाते हैं कि डायरेक्ट किसी कन्वेंशन से सवाल आ गया, या डायरेक्ट कोई अभी न्यूज़ में कोई ऑर्गेनाइजेशन है या कुछ भी है, तो वो जब सीधा सवाल पूछ लेते हैं, वो यूपीएससी में लो हैंगिंग फ्रूट्स हैं।
ठीक है, फिर है पर्यावरण प्रदूषण और जलवायु परिवर्तन। प्रदूषण के प्रकार पढ़ने हैं, कौन सा प्रदूषण कैसे होता है, कौन से प्रदूषण में कौन से प्रदूषक विद्यमान होते हैं, उनको कम किए जाने के लिए कौन से प्रयास किए जा रहे हैं, आज तक क्या प्रयास किए गए हैं, कानून कौन से लागू हुए हैं, उनमें कोई व्यक्ति काम कर रहा है, कोई संस्थान काम कर रहा है, कोई सरकार किसी दूसरी सरकार को मदद कर रही है, या ये जो परिवर्तन है ये क्यों हो रहे हैं बेसिकली जलवायु में, उन सब की जो स्टडीज हैं उनको गहराई से करना है, उनके क्वेश्चंस को अच्छे से प्रिपेयर करना है, प्लस उनमें जो अवधारणात्मक सवाल हैं उनको गहराई के साथ देखना है। ठीक है, इसके बाद संबंधित जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन कानून एवं सम्मेलन है, तो देखिए जब पर्यावरण की बात होगी, पर्यावरण में ये टॉपिक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां से आपको कई बार संस्थागत प्रश्न मिल जाते हैं, उनके कानूनों से प्रश्न मिल जाते हैं, सीधे-सीधे मिल जाते हैं, और कई बार तो ऐसे मिलते हैं जो रिसेंट न्यूज में रहे होते हैं। तो ये वाला पोर्शन नहीं छोड़ना है। उसके बाद जो wetlands हैं, wetlands अगेन आप देखेंगे कि अभी हम देखेंगे पीवाईक्यूज में चल के wetlands वाले क्वेश्चन लगातार आ रहे हैं, और आ कैसे रहे हैं कि पीछे जो आपसे क्वेश्चन पूछे हैं उनके ऑप्शंस में से अगला क्वेश्चन निकाल के आपसे आर्द्र भूमि या फिर वेटलैंड जिनको कहते हैं उनसे सवाल आते हैं। तो यूपीएससी का कोर एरिया है, यूपीएससी का बहुत फेवरेट पेट एरिया इसको बोलते हैं। यहाँ से आपको एक से दो क्वेश्चन तो मिलेंगे ही मिलेंगे, यकीन मानिए। और फिर राष्ट्रीय पार्क और अभ्यारण्य, इससे कई बार 2020 में तो एक सीधा ही क्वेश्चन आ गया था इससे, तो इस प्रकार के क्वेश्चन मिल जाते हैं। अगर वो मिलते हैं तो फिर वो आपको नहीं छोड़ने हैं। क्यों? क्योंकि वो बेसिकली तो मैप बेस्ड होते हैं, तो आपको मैप बना के अपना पूरा उस पर लोकेट करना चाहिए, कौन सा कहाँ पर है और कौन सी नदी के पास है, कौन से राज्य की सीमा से लगता है और कौन सा राज्य जो है वो उसका पालन करता है, देखता है, उसको देखरेख करता है। इस प्रकार के जो प्रश्न हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। फिर है कि सरकार जो परियोजनाएं लाती है समय समय पर, वो परियोजनाएं कैसे काम करती हैं, उनमें नए प्रावधान क्या हैं, किस जीव को बचाना चाहते हैं, किस पार्क को बचाना चाहते हैं, या कहीं दो पार्कों का विलय हो रहा है, इस प्रकार के जो प्रश्न हैं वो यहाँ से बनते हैं। ठीक है, पीवाईक्यूज देखते हैं। ये देखिए, पारिस्थितिकी तंत्र से प्रश्न आया है 2017 में। जैसा आपको कहा था लो हैंगिंग फ्रूट्स है। जब भी आप कोई पार्क देखें तो पार्क की एक तो आपको सिचुएशन देखनी है, कौन से राज्य की सीमा से टच करता है, कौन सा एरिया अगर किसी राज्य में ज़्यादा पड़ रहा है तो वो देखना है। तो इसमें देखिए सीधा ही पूछा था 2017 में तो कि पारिस्थितिकी दृष्टिकोण से पूर्वी घाटों और पश्चिमी घाटों के बीच एक अच्छा संपर्क होने के रूप में निम्नलिखित में से किसका अधिक महत्व है। तो इसमें यह पूछा है कि दो घाटों के बीच में जो संपर्क स्थल है वो कौन सा नेशनल पार्क है या कौन सा वन है या कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व है। तो आपको ये तो पढ़ना ही है, ये नहीं कि आपको याद करने रटने हैं कि ये पर्टिकुलर सेट ऑफ अभ्यारण्य है या वन्य है, जो भी वन है या फिर जो रिजर्व्स हैं हमारे वो है, नहीं, वो नहीं देखना है आपको।
वो सिर्फ आपको मैप करना है और मैप में फिर उसकी जो अदर इंफॉर्मेशंस होती हैं जो बुकिश नॉलेज से ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि मान लीजिए पिछले अगर एक डेढ़ साल में कोई अभ्यारण्य खबरों में रहा है तो उस पर आप स्पेसिफिकली जाके ये देखेंगे कि ये किसकी बाउंड्री में पड़ता है, कौन सी नदी के पास है, कौन सा एरिया इसमें आता है, कौन सा जीव यहाँ पर पाया जाता है इत्यादि। ठीक है, 2015 में फिर क्या आया था कि इकोसिस्टम शब्द का, यानी कि ये तो डायरेक्ट परिभाषा ही पूछ ली कि इकोसिस्टम क्या होता है, तो ये पारिस्थितिकी वाले प्रश्न है जो अभी हम देख रहे हैं। ठीक है, 2014 में आया था कि कौन सा ग्रह पृथ्वी कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड का योगदान करता है, तो इसमें से कौन सी जो एक्टिविटी है वो कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित करती है, यानी कि इसको आप जो प्रदूषण वाला पार्ट है उसमें भी मान सकते हैं, बट ये Ecolocy को भी अफेक्ट करता है तो इसीलिए उसमें रखा गया है। ठीक है, फिर biodiversity आती है। biodiversity में अगेन जैसे कथनों पर विचार करने वाले प्रश्न इस प्रकार के ही आते हैं यूपीएससी में, तो आपको तीन चार ऑप्शंस में से ही छांटना पड़ेगा। बेसिकली यूपीएससी 100 क्वेश्चन के नाम पर 200-250 तक स्टेटमेंट्स पूछते हैं आपसे, तो आपको स्टेटमेंट्स बेसिकली आइडेंटिफाई करने हैं कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। ठीक, इसमें है एशियाई शेर प्राकृतिक रूप से भारत में पाया जाता है, या दो कुबड़ वाला ऊँट और एक सींग वाला गेंडा प्राकृतिक रूप से सिर्फ भारत में पाया जाता है। तो इसमें क्या है, हमें सीखना दरअसल ये है कि जो स्टेटमेंट्स हैं उनसे हम अगले साल के लिए क्या निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार के जो खबरों में रहने वाली प्रजातियाँ हैं उनको स्पेसिफिकली देखना है कि इनका ओरिजिनेशन कहाँ से होता है, ये कहाँ पाए जाते हैं, कहाँ पर एंडेंजर्ड हैं, कहाँ पर बहुतायत में है, या इनको संरक्षित करने के कोई प्रयास किए जाते हैं या नहीं किए जाते हैं। ये इन स्टेटमेंट से हमने लेना है जैव विविधता वाले पोर्शन में। और जैव विविधता माने इसमें नाम जीवों का है, लेकिन जो ओवरऑल biodiversity है उस पर इसकी नजर रहती है। ठीक है, कौन सा नेशनल पार्क पूर्णतया शीतोष्ण अल्पाइन कटिबंध में स्थित है? अब वही प्रश्न है कि पार्क दे दिया, आपको स्थिति बतानी है। तो स्थिति आप एक तो भारत में देखेंगे कि किसी नदी के पास है, किसी स्टेट में है, या फिर दो स्टेट की सीमा पर पड़ता है, जंगल में पड़ता है, वगैरह वगैरह। इन्होंने क्या पूछा कि कौन से कटिबंध में पड़ता है, तो कटिबंध पूछ लिया आपसे। अब ये आपको बताना है, मान लो कोई ऊपर पड़ता है कोई नीचे पड़ता है, तो इस प्रकार से उसकी अवस्थिति आपको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी पता होनी चाहिए। ये इसका कहने का मतलब है। निम्नलिखित में से कौन से अगस्त्यमाला जीवमंडल रिजर्व में आते हैं? तो अब फिर उसमें से बताना है वही कि कौन सा अभ्यारण्य है। आप यानी कि इसका मतलब ये हो गया कि कोई एक पर्टिकुलर रेंज है, तो उस रेंज में कितने अभ्यारण्य है, उस रेंज में कितने जो रिजर्व्स हैं वो हैं, बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं वो हैं। यानी कि आपको जैसे ज्योग्राफी में अगर आप देखेंगे कि कोई पर्वत श्रृंखला है, तो किसी पर्टिकुलर पर्वत श्रृंखला में कौन सा अभ्यारण्य पड़ता है, कौन सा टाइगर या फिर कोई भी नेशनल रिजर्व जो है वो पड़ता है, उद्यान पड़ता है कोई राष्ट्रीय, तो इन सब का आपको पता होना चाहिए। बेसिकली एक अंडरस्टैंडिंग के लिए है पीवाईक्यू कि हमें कहाँ फोकस करना है और किस तरीके से पढ़ना है।
इसके लिए हम, हमारे लिए ये एनालिसिस ज़रूरी हो जाता है। अगला है 2019 में फिर ये प्रदूषण वाले एरिया से क्वेश्चन पूछे गए थे, आपने वो नोट कर लिए होंगे जो हमने डिस्कस किया था कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट है। उसमें से जो पर, प्रदूषण वाला पार्ट है उसमें प्रश्न ऐसे आए 2019 में कि किसके संदर्भ में कुछ वैज्ञानिक पक्षाभ मेघ विरलन तकनीक तथा समताप मंडल में सल्फेट वायु विलय अंतःक्षेपण के उपयोग का सुझाव देते हैं। ठीक है, तो ये आप देखना है इसमें। इसमें क्या है, तो इसका मतलब ये है कि जब प्रदूषण होता है किसी क्षेत्र में या पर्यावरण में, तो उसको कम करने के लिए या उसके प्रभाव को कम करने के लिए जो प्रयास किए जाते हैं वो भी हमारी नज़र में रहने चाहिए। इसका यही मतलब है। या कोई पर्टिकुलर तकनीक अगर नई आई है तो वो तकनीक कैसे काम करती है ये हमें जानना बेहद ज़रूरी है। ठीक है, ताप अपघटन तथा प्लाज्मा गैसीकरण शब्दों का उल्लेख किया जाता है। ठीक है, वही नई तकनीक किस लिए प्रयोग की जाती है, तो वो आप जब ईयर एंड में जो कंपाइलेशंस आती हैं करंट अफेयर्स की, उनके अलावा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उसके उसके अंदर अंदर जो करंट अफेयर्स हैं उस साल के या पिछले डेढ़ साल के करेंगे तो बहुत शानदार रहेगा, तो वो आपको ज़रूर देखने हैं। तो उनमें आपको इस तरीके की चीज़ें लगातार मिल जाएंगी कि कौन सा इंपॉर्टेंट है, कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व खबरों में है, कौन सा प्रदूषक खबरों में है, कौन सी अवधारणा खबरों में है, कौन सा ऐसा नया आविष्कार खबरों में है जो हमारे प्रदूषण को कम कर सकता है। इस प्रकार की चीजें हैं। ठीक है, फिर वही है सूक्ष्म जो जीव है उनके विषय में अत्यधिक चिंता क्यों है, तो वो वही जो biodiversity वाला पार्ट है उसमें आता है। मीथेन हाइड्रेट के निक्षेप के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है, तो ये अगेन एक पॉल्यूटेंट है, तो एक पॉल्यूटेंट क्या करता है, किस प्रकार करता है, वो सारी चीजें हमें देखनी पड़ेंगी। फिर अगेन वही उसी प्रकार से क्वेश्चन है जैसे सीएनजी यानी कि जो ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं उन पर भी प्रश्न आए हैं, और इसके अलावा जो सीएनजी है उसके इस्तेमाल पर किस प्रकार होना चाहिए, कितना प्रदूषण करता है, ये प्रश्न आया है। फिर है कि कृषि मृदाएं पर्यावरण में नाइट्रेट के ऑक्साइड निर्मुक्त करती हैं। अब ये स्टेटमेंट्स हैं कि क्या कोई पॉल्यूटेंट वाकई पॉल्यूटेंट है, क्या आपको दे देंगे कि एक पर्टिकुलर पॉल्यूटेंट ये कार्य करता है या नहीं करता है। मान लीजिए कोई किसी के साथ रिएक्शन करता हो किसी दूसरे पॉल्यूटेंट के साथ और वो तीसरा कोई बहुत खतरनाक पॉल्यूटेंट बना रहे हो, इस प्रकार के जो स्टेटमेंट्स हैं, तो बेसिकली आपको पॉल्यूटेंट्स याद रखने हैं। ठीक है, फिर जो क्षरण होता है, जो मृदा क्षरण होता है, उसमें से आपसे ये स्टेटमेंट 2018 में पूछी गई थी कि जब बहुत अधिक बालू का कटाव होता है तो उससे किस प्रकार से किस किस जो जैव विविधता है उसमें कमी आती है किसी प्रकार से। ठीक है, फिर कार्बन निषेचन पर ये एक प्रश्न आया था, यानी कि वही फर्टिलाइजेशन के कार्बन को कैसे और ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, इवन जो हमारा एटमॉस्फेरिक कार्बन होता है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा है हमारे पास, तो उसको कैसे कम कर सकते हैं। फिर एयर क्वालिटी इंडेक्स, वही प्रदूषण पर सवाल आया था कि उसमें से कौन कौन से जो प्रदूषक होते हैं वो शामिल होते हैं, आपको ये बताना था।
फिर जो नाइट्रोजनी उर्वरक हैं उनका क्या प्रभाव पड़ सकता है, वो कैसे काम करते हैं, या कहाँ कहाँ किसी मृदा को या फिर किसी जीव को या फिर मनुष्य को कैसे प्रभावित करते हैं, इसका आंसर देना था। ठीक है, तो भारत कौन कौन से पॉल्यूटेंट्स छोड़ता है, वो अगेन बहुत बेसिक अवधारणात्मक प्रश्न ये था। फिर है अंतर्राष्ट्रीय कानून और सम्मेलन। अगर तो ये भारत ने कोई बनाया है कानून नए साल में या फिर आने वाले वर्ष में अगर बनाने जा रहा है, तो उसको आपने ध्यान रखना है कि ये कानून बनाया है, या उससे पहले जितने भी बन चुके हैं, जितने भी बन चुके हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है, कोई एक पर्टिकुलर लिस्ट आउट उसको कर सकते हैं, उसमें से जो बेसिक प्रोविजंस हैं उसके वो देख सकते हैं आप। तो जैसे 86 का है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, अब उसमें से स्टेटमेंट्स दे के आपसे पूछ लिए कि ये स्टेटमेंट सही है, ये स्टेटमेंट गलत है, इस प्रकार से। तो आपको बेसिकली मोटा मोटा अगर भी पता रहेगा कि मैं क्या पढ़ रहा हूँ, पढ़ रही हूँ, तो फिर आप उसको लिस्ट आउट, पॉइंट आउट कर सकते हैं। ठीक है, पीएजीसी पर सवाल आया था पिछले 2018 में, तो अगेन वही स्टेटमेंट है, तो पी उस साल पीएजीसी न्यूज़ में था इसलिए आपसे पूछ लिया। Momentum for change climate neutral, तो ये अगेन उस साल जब आप देखेंगे 2018 में, तो जब आप कंपाइलेशंस उठाएंगे तो आपको शायद पहले या दूसरे पेज पर इस प्रकार की खबरें दिख जाएंगी। तो किसी भी खबर को छोड़ना नहीं है, एक ऐसे तरीके से पढ़ना है कि आप स्टेटमेंट को लिस्ट आउट कर सकें, पॉइंट आउट कर सकें, उसको एलिमिनेट कर सकें। ध्यान से स्टेटमेंट वाइज स्टेटमेंट पढ़ना है और इस प्रकार से पढ़ना है कि हमें एमसीक्यू कोई आंसर नहीं करना है, हमें बेसिकली स्टेटमेंट आंसर करनी है कि पर्टिकुलर स्टेटमेंट सही है या गलत है। ठीक है, अगेन शेरों को गुजरात में उनके प्राकृतिक आवास में निम्नलिखित में से किस एक स्थान पर स्थानांतरित किया जाएगा? तो देन ये तो बहुत ही बेसिक, बहुत ज़्यादा बेसिक प्रश्न आ गया। ऐसे प्रश्न, ये लो हैंगिंग फ्रूट्स वाली बात जो थी वो है ये, तो ऐसे क्वेश्चन आते नहीं है UPSC में। 2016 में अगेन आया था अभीष्ट राष्ट्रीय निर्धारित अंशदान, यानी कि इंटेंडेड नेशनल डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन में कभी-कभी समाचार में देखा जाता है। ये अगेन बहुत, क्योंकि आज से 3-4 साल पहले जो पैटर्न था वो थोड़ा सा अलग था, इसलिए आपको सिर्फ एक स्टेटमेंट वाले और एक स्टेटमेंट एलिमिनेट करने वाले क्वेश्चन मिल जाएंगे। ऐसे क्वेश्चन अभी आपको आप मान के चलिए कि नहीं मिलने वाले हैं Environment में, तो स्टेटमेंट्स पर गौर करिएगा। ठीक है, ये then again bird life international संगठन, वही जो संगठन की बात कर रहे थे कि संगठन इंपॉर्टेंट है, कोई पर्टिकुलर संगठन क्या कार्य करता है उसको एक बार देख के जरूर जाइएगा। मिलेनियल इकोसिस्टम असेसमेंट, ये उस साल खबरों में था 2012 में, बहुत पहले का प्रश्न है, तो जो भी संस्थान खबरों में है, कोई रिपोर्ट खबरों में है, उसको एक बार थोड़ा सा देख के जाइएगा, जो ईयरली कंपाइलेशन आपको मिलती है उसमें। तो ये हमने बात कर ली हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की और उनसे जुड़ने वाले कोर एरियाज की, उनके करंट अफेयर्स की, और एक होलिस्टिक वे में कि हमें दरअसल पढ़ना कैसे है, हमें जो पी वाई क्यूज़ हैं उनके ट्रेंड एनालिसिस के आधार पर कैसे तैयारी करनी है।
तो अगर आप इतना करेंगे, अगर आप पीवाईक्यूज को देखते रहेंगे और जो करंट अफेयर्स उनके साथ लगातार तारतम्यता बनाए रखेंगे तो आपको फ़ायदा होगा निश्चित तौर पर। अगर आप Environment कवर करना चाह रहे हैं तो इस तरीके से करिए। आप पीपीएस जो आपकी क्विक बुक है या जो करंट अफेयर्स हैं उनको एक बार पढ़ लीजिए, फिर पीपीएस को आप ट्राई करिए, पीवाईक्यूज पे नज़र बनाए रखिए और कुछ भी ऐसा मत छोड़िए जो करंट में है और स्टैटिक के साथ जुड़ता है। इन एरियाज पर अगर आप एक बार फोकस करेंगे तो आपको लाभ होगा। करीब 60 से 70 फीसदी जो प्रश्न है वो आपको यहीं से मिलेंगे और यही इस सीरीज का उद्देश्य है कि कम समय में कैसे अच्छी से अच्छी तैयारी हम कर पाएं, केवल कोर एरियाज को फोकस करने के बाद। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। आपसे कुछ दिन बाद एक नए वीडियो के साथ, एक नए कंसेप्ट के साथ और अगले विषय के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के साथ मिलेंगे। आप कौन से विषय पर हमसे चाहते हैं कि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट दें तो वो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बता दें। अगले वीडियो तक के लिए धन्यवाद।